नमस्कार, कैसे हैं? नमस्कार, मैं हूँ Rakesh, आप लोगों के सामने स्वागत करता हूँ। और यूपी पीसीएस 2024 का कैलेंडर जारी हो गया, अगर पता हो आप, चल गया होगा आप लोगों को, अगर नहीं चला है तो देख लीजिए। अच्छा आयोग वही होता है जो अपना पूरा शेड्यूल जारी कर दे, और पीसीएस लगातार तीन से चार वर्षों से शानदार काम कर रहा है। यूपी पीसीएस की अगर हम बात करें तो 2024 में वो क्या-क्या करने जा रहे हैं उसका पूरा पुलिंदा आप लोगों के सामने उन्होंने डाल दिया है। टेलीग्राम ग्रुप में ऑलरेडी हम लोगों ने दे दिया, टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन नहीं किया तो जरूर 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 कर लीजिए। दो तीन काम बोलूँगा, उस काम को करना शुरू कर दीजिए। अब इसमें देखिए परीक्षाएं कौन-कौन सी होनी चाहिए। मैं बार बार बता रहा था कि पीसीएस की परीक्षा जो है वो सत्रह मार्च को प्रस्तावित है, तो लगभग आज ऑफिशियल कन्फर्मेशन भी आपका हो गया कि सेवनटीन्थ मार्च को आपका पीसीएस का प्रीलिम्स होगा 2024 का, ठीक। आरओ तो आपको पता ही था 11 फरवरी को होना है। ये दो बड़े एग्जाम हैं जो अभी लगे हुए हैं, जिसको लेके अभी हम लोग टारगेट कर रहे हैं, ठीक है। इसके बाद दो तीन दिन रिजर्व रखे गए हैं इन केस किसी एग्जाम्स के लिए। ये बहुत ही, ये वाले रिजर्व डे बहुत इंपॉर्टेंट नहीं है। अ, स्टाफ नर्स का एग्ज़ाम होगा, इसके बाद, अ, असिस्टेंट टाउन प्लानर का एग्ज़ाम होगा। और इसके लिए बहुत से लोग परेशान हो रहे हैं कि क्या एलिजिबिलिटी होती है। टाउन प्लानर के का डिग्री भी होता है, डिप्लोमा भी होता है। तो आपको ग्रेजुएशन के बाद आपने अगर डिप्लोमा किया है या डिग्री ले रखी टाउन प्लानिंग में तो ही आप एलिजिबल होते हैं, ठीक है। फिर अपर निजी सचिव का जो एग्जाम हुआ था उसका शॉर्ट हैंड टाइपिंग टेस्ट होगा, अ, अप्रैल के महीने में, नौ अप्रैल को। स्टाफ नर्स एलोपैथी वालों का फिर एग्जाम है अप्रैल के महीने में ही। अब ये बारह से लेके और अट्ठारह, मतलब, अ, अप्रैल लास्ट से लेके और मई का शुरुआती हफ्ता है ना, ये पोर्शन जो है ये शुरुआती का लगभग पूरा मई, एक दो तीन चार पाँच छः सात, सात आठ दिन आपके आरक्षित किए गए हैं। यहाँ पे असली चीज़ें हैं जिस पे आपको फोकस करके रखना है, नई वैकेंसी की जिसकी हम बातें कर रहे हैं, ठीक है। उसके बाद हमारे कुछ और एग्ज़ाम लगे हुए हैं, खासतौर से ये टेक्निकल्स एग्ज़ाम है, है ना, जैसे कि ये मेडिकल डिपार्टमेंट का हो गया, नर्स वाला हो गया, फिर, अ, वही टाउन प्लानर का मेंस हो गया। उसके बाद फिर हमारा जो मेंस हमारा होगा सात जुलाई को रखा गया है पीसीएस का मेंस, और समीक्षा अधिकारी का मेंस दिया गया है पीसीएस के मेंस के बाद। तो पीसीएस जो है वो बड़ी प्रायोरिटी है सरकार के आगे। तो अब ये आरओ देखिए पहले होगा प्रीलिम्स, लेकिन मेंस पीसीएस के बाद होगा। तो पीसीएस में आप लोगों को मेंस के लिए करीब तीन महीना मिलेगा, आरओ में करीब चार साढ़े चार महीना मिलेगा। ये फ़ायदे की बात है, लेकिन कितना टाइमली सब कुछ कवर अप हो रहा है। उसके बाद आपका फिर, अ, टेक्निकल एग्जामिनेशन, जो टेक्निकल teaching post होती है उसका प्री और मेंस होगा, और यहाँ तक की चीज़ें, अ, निपटती हैं वर्तमान में। इसमें बदलाव होते रहते हैं, अगर कुछ लगेगा तो बदलाव भी होते हैं चीज़ों को लेके, ठीक है। अब दूसरी चीज़ ये कि अब हमें इसमें फोकस क्या देखना है कि अब कौन-कौन सी और वैकेंसी एक्सपेक्टेड है। जैसे से बता दिया आर ओ पीसीएस, ये तो आपके सामने दो बड़े एग्जाम हैं ही, ठीक है। मैं बार बार कहता हूँ जहाँ एलिजिबिलिटी हो वहाँ काम करो। दूसरा है अब कौन से एग्जाम आ सकते हैं। देखिए, देखिए आपका L T, G D C, जो असिस्टेंट प्रोफेसर वगैरह के जो डिग्री कॉलेज में जो आ, लगते हैं, है ना, गवर्नमेंट डिग्री कॉलेज में जो प्रवक्ता के पद हैं, प्लस एलटी में या टीजीटी पीजीटी के जो पद होते हैं, और प्लस बीईओ, ये तीन बड़ी परीक्षाएँ हैं जिसके नोटिफिकेशन आप लोगों को अब देखने को मिल सकते हैं। अगर ये आरक्षित दिनों का यूज़ इनमें से परीक्षाओं के लिए होगा तो ये लगा लीजिए कि इसके नोटिफिकेशन आपको मार्च तक देखने को मिल जाएंगे, जस्ट चुनाव से माइट में पहले देखने को मिल जाए, उसकी इसको सुगबुगाहट हो सकती है, बिकॉज इन दिनों में ये परीक्षाओं के प्रीलिम्स ओरिएंटेशन के कार्य हो सकते हैं। तो ये तीन बड़ी परीक्षा मुझे लगता है कि पीसीएस के बाद आपको और भी देखने को मिल सकती है, एलटी, जीडीसी और बीईओ। ठीक है, अब ये देखना होगा कि जो एल एल टी और जीडीसी पे भी ये देखने वाली बातें होंगी कि उसको जो नया शिक्षा आयोग है शायद वो ले ले। तो बीईओ जो निश्चित रूप से मुझे दिख रहा है, क्योंकि पिछले साल से ही ड्यू था कि बीईओ हमें देखने को मिल सकता है, और अगर ये वैकेंसी फॉर्मलाइज होती है तो निश्चित रूप से आपको फरवरी या मार्च में इसका नोटिफिकेशन देखने को मिलेगा, तभी ये परीक्षा की मई के अंत तक में कवर अप हो सकती है। तो बहुत बड़ा प्रिपरेशन का दौर है। R O, P C S, B O, ये कुछ बड़ी परीक्षाएं हैं जिसको आप टारगेट करके तीन चार महीनों में करें तो भयंकर प्रिपरेशन आपकी हो सकती है। बिल्कुल प्रीलिम मोड को ऑन कर लीजिए, जो लेक्चर्स यहाँ कराए जा रहे हैं उसे जरूर करिए। आपका करीब करीब मैं चालीस से पैंतालीस फीसदी का पोर्शन कवर अप कर दूंगा। प्रीवियस ईयर मैं लास्ट मोमेंट पे कराऊंगा, उसे थोड़ा सा पहले, प्लस करंट अफेयर पे भी पूरा फोकस हम लोग कर रहे हैं। करंट अफेयर पे आ, कल बड़ी क्लास लेने की कोशिश करेंगे हम इन, इन दो दिनों में, जिसमें कि काफ़ी बड़े हिस्से तक करंट अफेयर खत्म हो सके। इसके बाद आपकी एक मास्टर क्लास आएगी एनवायरनमेंट को लेकर। एनवायरनमेंट वो पोर्शन है जो कि लगभग हम उसमें शत प्रतिशत अंक को स्कोर कर सकते हैं, और मैं करके वो क्वेश्चन जो है वो पूरे पूर्वावलोकन प्लस प्रीवियस ईयर कंप्लीट करा देंगे कोशिश करके हम लोग उसको। ठीक, तो बने रहिएगा। ये दो तीन अपडेट थे, इसको देख लीजिए और आयोग किस तरह से काम कर रहा है उस तरह से अपनी भी आ, मजबूती को बढ़ा लीजिए। मोटिवेशन के लिए ये सब चीज़ें बहुत अच्छी रहती हैं कि आप देखिए सामने चीज़ें हैं, अब आपके पास एक्सक्यूज़ नहीं है, है ना। आप हम इंपॉर्टेंट कुछ एक्टिविटीज़ करेंगे, खासतौर से बीओ को लेकर हम बिल्कुल सीरियसली क्लासेस चलाएंगे। दो हज़ार बीस में हम लोगों ने करीब करीब डेढ़ सौ लेक्चर्स दिए थे बिल्कुल सबके लिए, जो भयंकर फेमस हुआ था वो लेक्चर और ज़बरदस्त एग्जाम हुए थे वो। फिर से बीओ के लिए क्लासेस चलेंगे, लेकिन अभी जो हमारा कंटेंट चल रहा है वो आपका आर ओ, पी सी एस और जो बीओ के, के लिए प्रिपरेशन करेंगे उनके लिए भी अत, मतलब अत्यंत महत्वपूर्ण रहने वाला है। तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर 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 कर लीजिएगा। दूसरा चैनल जो हमारा टीचिंग वाला है, नेक्स्ट टीचर के नाम से जिसको आप जानते थे, या aim with Rakesh two point zero, उसको जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बिकॉज वहाँ पे टीचिंग वाले एग्जाम के लिए क्लासेस वहीं पे होंगे। ठीक है, चलिए, thank you so much, bye bye.